हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। मैं आपकी होस्ट Dr Seema Tiwari एक बार फिर लेके आ गई हूँ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस की सीरीज जो कि आपके आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और दोस्तों, आप सबकी डिमांड पे हमने ये वीडियो फिर से हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में शामिल किया है ताकि हमारे दोनों ही मीडियम के साथ ही इस वीडियो को देखें और उन्हें इसका बेनिफिट मिल सके और आप सिलेक्शन प्राप्त कर सके आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में। इसी उद्देश्य से ये मेहनत की जा रही है, तो मेहनत करते रहिए, तब तक सफलता मिल नहीं जाती जब तक। So let's start with question number one and it is asking what is शीतकारी, यानी कि शीतकारी क्या है। तो देखिए सभी ऑप्शंस को ध्यान से पढ़िए। यम, नियम, आसन, ये तीनों तो शीतकारी में नहीं आते हैं, आपको पता है। तो क्या होगा correct answer? Option number D pranayama is correct answer. Now the next question, organized camping in India is modeled on the, Bharat में संगठित शिविर प्रतिरूपित है। और क्या है करेक्ट आंसर? देखिए कि जो शिविर होते हैं, जो ऑर्गेनाइज्ड कैंप होते हैं भारत में, तो वो किस प्रकार के का एग्जाम्पल है? Option number C is correct here, पश्चिमी उदाहरण, यानी कि वेस्टर्न एग्जाम्पल में इनको रखा जाता है। Next, doing thing, making thing, acquiring things and learning includes in, यानी कि कार्य सीखने में कार्य करना, कार्य निर्मित करना, कार्यों को ग्रहण करना, इनमें से सम्मिलित है। तो किसमें शामिल किया जाता है इन सभी बातों को? Option number B is correct here, recreation यानी मनोरंजन में शामिल किया जाता है इन सबको, यानी कि सीखने में कार्य करना, कार्य निर्मित करना, कार्यों को ग्रहण करना, इन सबको मनोरंजन में शामिल किया जाता है। नेक्स्ट पूछा जा रहा है कि शरीर, मन और आत्मा की शुद्धि के लिए योग के कितने चरण या अवस्थाएं हैं? ऑप्शन नंबर बी आप सभी को पता है आठ अवस्थाएं, eight stages are there in yoga for the purification of body, mind and soul. Now the next question, एकाग्रता के लिए सबसे उत्तम योग कौन सा है? Option number A is correct here, Rajyoga. Rajyoga is the most suitable yoga for meditation. एकाग्रता के लिए सबसे उत्तम योग जो है वो राजयोग है। Next question is asking that Bharatiya Yog Sansthan is situated in the city. Bharatiya Yog Sansthan निम्न में से किस शहर में स्थित है? Option number D is correct here, New Delhi में भारतीय योग संस्थान स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, और देखिए ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है कि शिविर की सफलता सावधानी पूर्वक चयन पर निर्भर करती है। किसके चयन पर निर्भर करती है शिविर की सफलता? सभी के आंसर्स इस जो है इस क्वेश्चन के आंसर अलग-अलग मिलते हैं, तो आपके अकॉर्डिंग इसका आंसर क्या है आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राणियों के संरक्षण, वृद्धि एवं विकास के लिए खेलकूद बहुत ही महत्वपूर्ण है, यह किसने कहा था? Option number A is correct here, यह मैकडूगल ने कहा था। National park service is provided by, राष्ट्रीय उद्यान सेवा किसके द्वारा प्रदान की जाती है? Option number one government agencies यानी सरकारी निकायों के द्वारा राष्ट्रीय उद्यान सेवा प्रदान की जाती है। नेक्स्ट, मनोरंजन गतिविधियों में मानव की पूरी श्रृंखला को सम्मिलित करना चाहिए। Option number D is correct here, interest यानी कि रुचियों को शामिल करना चाहिए। मनोरंजन गतिविधियों में मानव की पूरी श्रृंखला में रुचियों को शामिल करना चाहिए। Now the next question is asking who is known as father of yoga, यानी कि योग के पितामह के रूप में किसे जाना जाता है? Maharshi Patanjali is correct answer. Bharat में मनोरंजन आंदोलन की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? सभी को पता है, प्रोफेसर जी डी सोंधी जी के द्वारा रिक्रिएशन मूवमेंट की स्थापना की गई थी। किसने कहा मनोरंजन गति का विषय है ना कि भावुकता का? Option number B is correct here, Joseph Lee is correct answer. Surplus energy theory सिद्धांत के प्रतिपादक निम्न में से कौन है? Herbert Spencer. Option number four is correct here, Herbert and Spencer is correct answer. Now next question is asking that the main objective of recreation is, यानी कि मनोरंजन क्रियाओं का मुख्य उद्देश्य निम्न में से क्या है? Option number A is correct here, खोई हुई शक्ति पुनः प्राप्त करना ही मनोरंजन क्रियाओं का मुख्य उद्देश्य है। Next, which of the following fitness component is best developed through yoga asana, यानी कि निम्न में से कौन से शारीरिक क्षमता घटक को योग आसनों द्वारा सबसे अच्छे से विकसित किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर सी लचीलेपन यानी फ्लेक्सिबिलिटी is correct answer. निम्न क्रिया कार्यक्रमों में से कौन सा कार्यक्रम बालकों एवं बालिकाओं के शिविर का महत्वपूर्ण अंग है? Option number D is correct here, camp fire कार्यक्रम बालकों एवं बालिकाओं के लिए शिविर का महत्वपूर्ण अंग है। सामुदायिक मनोरंजन का जमींदार होता है। Community recreation is sponsored by, option number A is correct here, village, town and cities for their residence is correct answer, यानी कि गांव, कस्बे व शहर अपने आदिवासियों के लिए ये करेक्ट आंसर है। Next question is asking that बच्चों में खराब अंग विन्यास का मुख्य कारण क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए कुपोषण यानी कि माल न्यूट्रिशन मेनली बच्चों में खराब अंग विन्यास यानी कि पुअर पोस्चर का मुख्य कारण होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कारक शारीरिक स्वास्थ्य स्वस्थता पर प्रभाव नहीं डालता? Option number C is correct here, लिखाई और पढ़ाई शारीरिक स्वस्थता पर प्रभाव नहीं डालता। इसके अलावा बैलेंस डाइट, डेली एक्सरसाइज और गहरी निद्रा और आराम, ये सभी फैक्टर्स जो हैं फिजिकल स्वास्थ्य को अफेक्ट करते हैं, यानी कि फिजिकल फिटनेस या हेल्थ को अफेक्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कब्जा जोड़ का अच्छा उदाहरण है। Option number D is correct here, कोहनी का जोड़, एल्बो ज्वाइंट, हिंज ज्वाइंट का सबसे अच्छा उदाहरण है। Newton second law of motion, Newton का दूसरा गति का नियम और किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन नंबर सी, इसे law of acceleration, law of sorry law of acceleration या त्वरण के नियम से इसे जाना जाता है। नेक्स्ट, एक्सरे के माध्यम से कौन सी आयु का पता लगाया जाता है? Option number B is correct here, anatomical age यानी शरीर शरीर संरचनात्मक आयु का पता एक्सरे के द्वारा लगाया जाता है। Next question is asking that sociologist considered sport as. समाज शास्त्री समाज शास्त्री जो होते हैं वो खेल को मानते हैं, किस रूप में खेलों को माना जाता है समाज शास्त्रियों के द्वारा? Option number option number D is correct here, सामाजिक सांस्कृतिक घटना के रूप में समाजशास्त्री खेलों को मानते हैं। वक्ष अस्थि का शरीर रचनात्मक नाम क्या है? यानी कि चेस्ट बोन की बात की जा रही है। ऑप्शन नंबर सी स्टर्नम के रूप में इसे जाना जाता है। महिलाओं में निम्न या केंद्रीय गुरुत्वाकर्षण उनकी गति को बनाता है। ऑप्शन नंबर डी बहुत स्थायी यानी कि मोर स्टेबल, यानी कि महिलाओं में जो निम्न या केंद्रीय गुरुत्वाकर्षण उनकी गति को ज्यादा स्थायी बनाता है। श्वेत मांसपेशी तंतुक यानी कि white muscle fibres is better adapted to perform. White muscle fibres किसमें मुख्य रूप से पाए जाते हैं? Option number B is correct here, fast contraction यानी कि स्प्रिंट रेसेस वाले धावकों में व्हाइट मसल्स फाइबर्स पाए जाते हैं ज्यादा मात्रा में, और जो लॉन्ग डिस्टेंस एथलीट होते हैं उनमें रेड मसल फाइबर्स पाए जाते हैं। शारीरिक शिक्षा की आवश्यकता है। ऑप्शन नंबर ए लोगों के आम स्वास्थ्य में सुधार यानी कि improve general fitness of individual. दिए हुए ऑप्शंस के अकॉर्डिंग ये ऑप्शन सही है, अदरवाइज आप सभी को पता है कि शारीरिक शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य है या जो जाना जाता है, जो इसका मेन लक्ष्य वो क्या है? ओवरऑल डेवलपमेंट, ना सिर्फ जनरल फिटनेस को सुधारना बल्कि किसी व्यक्ति का सर्वांगीण विकास करना ही शारीरिक शिक्षा में शामिल किया जाता है। Next question is asking Who regarded as father of psychology, यानी कि साइकोलॉजी यानी मनोविज्ञान के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? Option number D is correct here, Wilhelm Wundt is correct answer. Next, सीखने के कौन से नियम को संतुष्टि का नियम कहा जाता है? Option number B is correct here, प्रभाव के नियम को संतुष्टि के नियम से संतुष्टि के नियम के रूप में जाना जाता है। मनोवैज्ञानिक परीक्षणों द्वारा कौन सी आयु का पता लगाया जाता है? Option number B is correct here, mental age, मानसिक आयु का पता मनोवैज्ञानिक परीक्षणों के द्वारा लगाया जाता है। शरीर संरचनात्मक विकृति में कुबड़ अथवा गोल पीठ कौन सी है? तो कुबड़, सॉरी यहाँ पे हंच बैक लिखा हुआ है कि स्ट्रक्चरल डिफॉर्मिटी यानी हंच बैक को और किस नाम से जाना जाता है? सभी को पता है दोस्तों, काइफोसिस का दूसरा नाम होता है hunchback. Hunchback, hump back, round back के रूप में जाना जाता है काइफोसिस को यानी कुबड़ेपन को। नेक्स्ट, कौन सी शर्त सीखने में पठार की घटना का कारण नहीं है? Option number A is correct here, physiological limit यानी कि शारीरिक सीमा जो है वो सीखने में पठार की घटना का कारण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीखना आदत ज्ञान तथा अभिवृत्तियों का अर्जन है, किसने कहा? एंड सही आंसर आप सभी ने गेस ही कर लिया होगा। Option number B is correct here, Crow and Crow. सीखना आदत ज्ञान तथा अभिवृत्तियों का अर्जन है, यह कथन क्रो एंड क्रो के द्वारा दिया गया था। मांसपेशियों के किसी कार्य के दौरान उस संकुचन को क्या कहते हैं जिसमें मांसपेशियों की लंबाई में कोई परिवर्तन नहीं होता? और क्वेश्चन को पढ़ के ही आप समझ गए हैं कि इसका करेक्ट आंसर है आइसोमेट्रिक, मतलब इस तरह का संकुचन जिसमें मांसपेशियों की लंबाई में कोई परिवर्तन नहीं होता। नेक्स्ट, बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? ऑप्शन नंबर बी स्पीयरमैन के द्वारा बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत दिया गया था। सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? ऑप्शन नंबर सी कोहलर के द्वारा सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को प्रतिपादित किया गया था। प्रकृतिवाद के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो रूसो को प्रकृतिवाद के जनक के रूप में जाना जाता है। जॉन डीबी को प्रयोजनवाद या उपयोगितावाद या व्यवहारवाद के जनक के रूप में जाना जाता है। प्लेटो को आदर्शवाद के जनक के रूप में और एरिस्टोटल यानी अरस्तु को यथार्थवाद के जनक के रूप में जाना जाता है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है, पूरा पूरा लास्ट तक जरूर देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, परीक्षण में स्थानांतरण यानी कि ट्रांसफर ऑफ ट्रेनिंग से आप क्या समझते हैं? Option number D is correct here. पुरानी अवस्था से नवीन अवस्था में समस्त सीखों का प्रयोग करना ट्रांसफर ऑफ ट्रेनिंग के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट, उत्प्रेरणा का पुनर्बलन सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? Option number D is correct here, Skinner के द्वारा रीइंफोर्समेंट थ्योरी ऑफ मोटिवेशन दिया गया था।
व्यावसायिक नैतिकता का सत्व यानी सार निहित है, यानी कि the essence of professional ethics lie in, व्यावसायिक नैतिकता का सार किसमें निहित है? Option number C is correct here, व्यवसाय के प्रति समर्पण इज करेक्ट आंसर. निम्नलिखित में से कौन सा एक्टोमार्फ शरीर शरीर रचना का घटक नहीं है? एक्टोमार्फ की विशेषता निम्न में से कौन सी नहीं है? Option number C is correct here, strong and long neck, यानी कि मजबूत और लंबी गर्दन जो है वो एक्टोमार्फ की विशेषता नहीं है। तो किसकी विशेषता है आप बताइए? ये एंडोमार्फ की मुख्य विशेषता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई जोड़ गति करता है तथा इस दौरान उस जोड़ की दो हड्डियों के बीच का कोण बढ़ता है तो इस प्रकार की गति को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर डी एक्सटेंशन के रूप में इसे जाना जाता है। नेक्स्ट, उपलब्धि प्रेरणा किससे संबंधित है? Option number D need of the person, यानी कि व्यक्ति की आवश्यकता से संबंधित होती है उपलब्धि प्रेरणा। किंसियोलॉजी और खेल बायोमैकेनिक्स एक दूसरे से किस तरह से संबंधित है? Option number B is correct here, खेल बायोमैकेनिक्स किंसियोलॉजी का एक विशिष्ट भाग है। Sports biomechanics is a specialised area of kinesiology. Next, कौन से उत्तोलक में बल आधार तथा प्रतिरोध के बीच में होता है? Option number C is correct here, type third में फोर्स जो है वो आधार और प्रतिरोध के बीच में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने ब्लूम व उसके साथियों द्वारा सुझाए गए तीन आयामों को शारीरिक शिक्षा के उद्देश्यों के तौर पर उपयुक्त माना? Option number one Harold M Barrow is correct answer. Next, इनमें से कौन सी मानव की सांस्कृतिक धरोहर है? ऑप्शन नंबर वन स्पोर्ट्स जो है वो कल्चरल हेरिटेज के रूप में इसे जाना जाता है। Second last question of the series कि गोला फेंक के लैंडिंग सेक्टर का कोण कितना होता है? तो 34.92 डिग्री होता है गोला फेंक के लैंडिंग सेक्टर का कोण, यानी कि angle of landing sector of shot put. और last question of the series कि पुरुषों के लिए गोला फेंक के गोले का न्यूनतम भार क्या होता है? What is the minimum weight of shot put for men? तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। ये आज का आपका दूसरा होमवर्क क्वेश्चन है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye.